Hello everyone, welcome back to Pharmacy Classes. ये physical pharmaceutics सेकंड का Rheology चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर है और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Non Newtonian system के बारे में। इसमें हम कवर करेंगे Non Newtonian flow के डिफिनीशंस को एवं Non Newtonian flow कितने प्रकार के होते हैं एवं pseudoplastic flow के बारे में हम काफ़ी ब्रीफ स्टडी करने वाले हैं। इसके पिछली वाली video में हमने डिस्कस किया था प्लास्टिक फ्लो के बारे में। अगर आपने उस video को नहीं देखा है, ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस video को देख सकते हैं। जो हमारा Non Newtonian system होता है ये न्यूटन के फ्लो के लॉ को फॉलो नहीं करता है। आइए सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि न्यूटन ने फ्लो के लॉ क्या दिया है। जो हमारा शियर स्ट्रेस होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है rate of shear according to Newton's law, और इस लॉ से डेविएशंस दिखाते हैं Non Newtonian system. जो हमारे हेट्रोजीनियस डिस्पर्जन होते हैं ये example होते हैं Non Newtonian system के। Example की बात करें तो कोलाइडल, इमल्सन, सस्पेंशन, ऑइंटमेंट, ये जितने example है ये Non Newtonian system के हैं और ये न्यूटन के फ्लो के लॉ को फॉलो नहीं करते हैं, इसलिए इसे हम Non Newtonian system में रखे हैं। ये जो हमारा Non Newtonian flow होता है इसके टाइप की बात करें तो ये थ्री टाइप का होता है, प्लास्टिक फ्लो, pseudoplastic flow एवं डायलेटेंट फ्लो। इसके पिछली वाली video में हमने प्लास्टिक फ्लो के बारे में स्टडी किया, इस video में हम pseudoplastic flow के बारे में स्टडी करेंगे। pseudoplastic flow को हम शियर थिनिंग सिस्टम कहते हैं। इसका कारण यह है कि जब हम स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल पे फोर्स अप्लाई करते हैं तो ये जो हमारा मटेरियल होता है इसकी विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाती है, जिसके कारण ये शियर थिनिंग सिस्टम के नाम से जाना जाता है। pseudoplastic मटेरियल शुरू में तो जेली नेचर का होता है, लेकिन जैसे ही हम इस पर फोर्स अप्लाई करते हैं ये सॉल्यूशंस में चेंज हो जाता है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो हमारा मटेरियल है इसका स्टेट चेंज हो रहा है, ये जेल से सॉल्यूशंस में चेंज हो रहा है। और हम जानते हैं कि जो हमारा जेल होता है ये मोर विस्कस होता है एज कंपेयर टू सॉल्यूशंस, और यहाँ पर जो हमारा सॉल्यूशंस है इसकी विस्कोसिटी कम होने के कारण इसको हम शियर थिनिंग सिस्टम के नाम से जानते हैं, क्योंकि जैसे ही हमने फोर्स अप्लाई किया जो हमारा जेल था ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हुआ, यहाँ पे इसकी विस्कोसिटी डिक्रीज हुई, इसलिए इसे हम शियर थिनिंग सिस्टम बोल रहे हैं। आसान शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो pseudoplastic मटेरियल होते हैं वो शुरू में तो जेली नेचर के होते हैं, अर्थात उसकी विस्कोसिटी हाई होती है, लेकिन जैसे ही हम शियर स्ट्रेस अप्लाई करते हैं ये जो हमारा जेली मटेरियल था ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हो जाता है और इसकी विस्कोसिटी घट जाती है, इसीलिए हम इसे शियर थिनिंग सिस्टम बोलते हैं। तो हम कह सकते हैं कि pseudoplastic मटेरियल को हम शियर थिनिंग सिस्टम बोल रहे हैं क्योंकि उसकी विस्कोसिटी घट रही है शियर स्ट्रेस अप्लाई करने पे। जनरली जितने भी pseudoplastic मटेरियल होते हैं ये पॉलीमरिक सॉल्यूशंस होते हैं जो pseudoplastic flow दिखाते हैं।
आप अपने डिस्प्ले पे इस डायग्राम को देख पा रहे होंगे, ये एक पॉलीमर सॉल्यूशंस है जो कि जेल नेचर का है और इस पे जैसे ही हमने शियर स्ट्रेस अप्लाई किया ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हो गया, क्योंकि ये स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल है और स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल पर जैसे ही हम शियर स्ट्रेस अप्लाई करते हैं इसकी विस्कोसिटी घट जाती है। यहाँ से जो हमारा मटेरियल है वो शुरू में तो जेली नेचर का होता है, लेकिन जैसे ही हम शियर स्ट्रेस अप्लाई करते हैं ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हो जाता है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो हमारा सेकेंड फिगर है ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में है एवं इसमें जो ब्लू वाला लाइन है ये वाटर लेयर है एवं जो रेड वाला लाइन है ये पॉलीमर्स का लेयर है। यहाँ पे जो हमारा एक वाटर लेयर के ऊपर एक पॉलीमर्स लेयर फ्लो करता है और ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चला जाता है, क्योंकि हमने शियर स्ट्रेस अप्लाई किया था तो इसकी विस्कोसिटी भी घट जाती है। जितने भी नेचुरल एवं सिंथेटिक गम होते हैं ये pseudoplastic flow शो करते हैं। आइए कुछ example देख लेते हैं नेचुरल एवं सिंथेटिक गम के जो pseudoplastic flow शो करते हैं, जिसमें फर्स्ट है tragacanth, second sodium alginate, third methyl cellulose, fourth sodium carboxy methyl cellulose. ये जितने भी example है ये pseudoplastic flow शो करते हैं। आइए अब हम स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल के फ्लो कर्व के बारे में स्टडी कर लेते हैं। जैसे ही हमने स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल का ग्राफ प्लॉट किया शियर स्ट्रेस एवं रेट ऑफ शियर के बीच, तो आप देख पा रहे होंगे हमें कुछ इस प्रकार का ग्राफ प्राप्त हो रहा है। स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल के ग्राफ में जो हमारी कंसिस्टेंसी कर्व होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है एवं इस ग्राफ में देख पा रहे होंगे जो हमारा मटेरियल है वो शुरू में तो जेली नेचर का होता है, लेकिन जैसे ही हम अपने शियर स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाते जाते हैं हमारा मटेरियल सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हो जाता है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे शुरू में हमारा मटेरियल जेल के फॉर्म में प्रेजेंट था एवं जैसे ही हमने शियर स्ट्रेस की वैल्यू को इंक्रीज किया हमारा जो मटेरियल है ये सॉल्यूशंस के फॉर्म में चेंज हो गया। स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल का जब हम ग्राफ प्लॉट करते हैं तो इसमें किसी भी प्रकार का हमें यील्ड वैल्यू प्राप्त नहीं होता है, जबकि वहीं हम प्लास्टिक फ्लो के ग्राफ को प्लॉट किए थे तो वहाँ पे हमें एक यील्ड वैल्यू प्राप्त हुआ था, लेकिन इसमें स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल में हमें किसी भी प्रकार का यील्ड वैल्यू नहीं मिलता है, जिसके कारण हम pseudoplastic flow के ग्राफ में विस्कोसिटी को किसी सिंगल वैल्यू के द्वारा डिफाइन नहीं कर सकते हैं। साथ ही जितने भी स्यूडोप्लास्टिक सब्सटेंस होते हैं इसकी विस्कोसिटी घटते जाती है जब हम रेट ऑफ शियर की वैल्यू बढ़ाते जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल पर अगर हम शियर स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ाएंगे तो हमारी मटेरियल की विस्कोसिटी डिक्रीज हो जाएगी। जैसा कि आप ग्राफ में भी देख पा रहे होंगे जो हमारा मटेरियल है शुरू में तो जेली नेचर का है, लेकिन जैसे ही हम शियर स्ट्रेस की वैल्यू को इंक्रीज किए हमारा मटेरियल सॉल्यूशंस के फॉर्म में चला गया, अर्थात इसकी विस्कोसिटी डिक्रीज हो गई।
आप अपने डिस्प्ले पे ये जो स्यूडोप्लास्टिक रियोग्राम कर्व को देख पा रहे होंगे, ये कर्व लाइन हमें तब प्राप्त होता है जब हम शियर एक्शन जो अप्लाई करते हैं वह ऐसे मटेरियल पर कर रहे हैं जिसके मॉलिक्यूल्स लॉन्ग चेन के रूप में प्रेजेंट है, अर्थात लीनियर पॉलीमर्स के रूप पे हम अपना शियर स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हैं, जिसके कारण हमें इस प्रकार की कर्व लाइन प्राप्त हो रही है। और जैसा कि मैंने बताया कि जो हमारा मॉलिक्यूल्स है ये लीनियर पॉलीमर्स है और इस पे जैसे ही हम अपने शियर एक्शन को अप्लाई करते हैं, ये जो हमारा स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल है इसके मॉलिक्यूल्स डिसअरेंज हो जाते हैं और वो फ्लो के डायरेक्शन में फ्लो करने लगते हैं। यही कारण है कि जो हमारा कर्व लाइन है ये ऐसे प्राप्त हो रही है। आसान शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो हमारा स्यूडोप्लास्टिक रियोग्राम का जो कर्व लाइन है ये प्राप्त होने का एक ही कारण है कि जो हमारा मटेरियल है ये लीनियर पॉलीमर्स के रूप में प्रेजेंट होता है और इस पर जैसे ही हम शियर एक्शन अप्लाई करते हैं तो ये मटेरियल का जो मॉलिक्यूल्स है वो डिसअरेंज हो जाता है वो और वो फ्लो के डायरेक्शन में फ्लो करने लगता है, जिसके कारण जो हमारा स्यूडोप्लास्टिक मटेरियल का जो रियोग्राम कर्व है वो इस प्रकार का हमें मिलता है। इस इक्वेशन को इस्तेमाल करते हुए हम pseudoplastic flow को कैलकुलेट कर सकते हैं। Log G is equal to N log F minus log eta dash. यहाँ पे जो एन की वैल्यू है वो pseudoplastic flow के लिए मोर देन वन रहेगा। अगली वीडियो में हम डायलेटेंट फ्लो के बारे में स्टडी करेंगे। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं।